कि समुदाय क्या होता है। समुदाय जिसे इंग्लिश में community कहते हैं, दो शब्दों से मिलकर बनाता है, कम और म्यूनिस। दोनों लैटिन है और दोनों का मतलब होता है एक साथ सेवा करना। अर्थात समुदाय का तात्पर्य है साथ साथ मिलकर सेवा करने। अब सामान्य तौर पर ये कह दिया जाता है कि किसी जाति, धर्म या संप्रदाय विशेष के लोगों के लिए समुदाय का प्रयोग किया जाता है, जैसे ब्राह्मण समुदाय, ईसाई समुदाय। लेकिन इन सम, इन सभी के पीछे समाज भी कभी कभी कह दिया जाता है, ब्राह्मण समाज, ईसाई समाज, हिंदू समाज। अगर हम समाजशास्त्र विषय के संदर्भ में देखें, समाजशास्त्र परिप्रेक्ष्य के रूप में देखा जाए तो समुदाय और समाज दोनों में अंतर माना जाता है। समुदाय व्यक्तियों का समूह होता है, स्थायी होता है, इसका निश्चित नाम होता है। समाज लेकिन सामाजिक संबंधों का नाम है, सामाजिक संबंधों के जाल को हम समाज कहते हैं, आपको पहले भी बताया गया है। समाजशास्त्र में किसी भी गाँव, कस्बा, नगर, महानगर, देश को समुदाय माना जाता है। यहाँ ध्यान देने वाली बात है ये, कोई भी गाँव, कस्बा, नगर, महानगर, देश जिसका कि एक अपना नाम होता है, एक निश्चित क्षेत्र होता है और आत्मनिर्भरता पाई जाती है कुछ अंशों में, और व्यक्तियों का संगठन पाया जाता है, निश्चित भौगोलिक क्षेत्र भी जुड़ा होता है उससे और स्थायित्व भी होता है। गाँव, कस्बा, नगर क्षेत्र सभी में इन सब विशेषताओं की वजह से इन्हें समुदाय कहा जाता है। अब इसका एक उदाहरण हम समझ सकते हैं, जयपुर, दिल्ली, कानपुर, इंदौर, ये सब जो हैं निश्चित क्षेत्र हैं, व्यक्तियों का समूह होता है, इनमें स्थायित्व पाया जाता है और निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति, अपनी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति अपने क्षेत्र में कर लेते हैं। अधिकांश क्षेत्र में आत्मनिर्भर भी होते हैं, इनका स्वतः विकास होता है और सभी में हम की भावना पाई जाती है। तो ये कुछ ऐसे तथ्य हैं, ऐसी विशेषताएँ, ऐसे तत्व हैं जिनके आधार पर हम किसी भी <clears throat> क्षेत्र को समुदाय कह सकते हैं अथवा नहीं कह सकते। समाजशास्त्र में भी कोई गाँव, कस्बा, महानगर, देश को समुदाय माना जाता है, इसीलिए समुदाय की समाजशास्त्रीय आधार पर विभिन्न समाजशास्त्रियों ने अध्ययन करके कुछ परिभाषाएँ भी प्रस्तुत की हैं। उनमें से एक परिभाषा है किंग्सले डेविस की। किंग्सले डेविस ने अपनी पुस्तक ह्यूमन सोसाइटी, इनकी बुक का नाम था, इन्होंने कहा कि समुदाय सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह है जिसमें सामाजिक जीवन के समस्त पहलू आ जाते हैं। इन्होंने समुदाय को क्षेत्रीय समूह के रूप में परिभाषित किया है और इसमें तीन मुख्य तत्व हैं: व्यक्तियों का समूह, निश्चित भौगोलिक क्षेत्र और सामाजिक जीवन के सभी पहलू।
ये तीन तत्वों के आधार पर इन्होंने समुदाय की परिभाषा दी। अगले समाजशास्त्री बुगार्डस, इन्होंने सोशियोलॉजी इनकी बुक का नाम है, समुदाय को परिभाषित करते हुए कहा कि एक समुदाय एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसमें कुछ अंशों में हम की भावना पाई जाती है और एक निश्चित क्षेत्र में रहता है। यानी एक ऐसा सामाजिक समूह जो हम की भावना के आधार पर जुड़ा है और निश्चित क्षेत्र में निवास करता है। समूह मतलब व्यक्तियों का संगठन। आगे बढ़ते हैं, मैकाइवर और पेज, सोसाइटी इनकी बुक का नाम है। इसमें इन्होंने कहा कि जब किसी छोटे या बड़े समूह के सदस्य इस प्रकार साथ साथ रहते हैं जो किसी विशेष हित में भागीदार न होकर सामान्य जीवन की मूलभूत दशाओं या परिस्थितियों में भाग लेते हैं तो ऐसे समूह को समुदाय कहते हैं। यानी व्यक्तियों का समूह, इनका कोई विशिष्ट हित ना होकर एक सामान्य जीवन में भागीदारी या सामान्य हित होती है, यानी समरूपता की भावना पाई जाती है इनमें, और उसी आधार पर यह जीवन की मूलभूत दशाएँ यानी आवश्यक आवश्यकताएँ, जो मौलिक आवश्यकताएँ हैं उसमें मौलिक ज़रूरतों में, मौलिक परिस्थितियों में भाग लेते हैं, तो ऐसे समूह को हम समुदाय कहते हैं। समरूपता की भावना पर इन्होंने जोर दिया अपनी परिभाषा में। ऑगबर्न निमकॉफ ने अपनी book a handbook of sociology में कहा कि एक सीमित क्षेत्र में सामाजिक जीवन का संपूर्ण संगठन समुदाय कहलाता है। तो अधिकांश समाजशास्त्रियों ने अपनी परिभाषा के अंतर्गत जितने भी तत्व बताए हैं समुदाय की पहचान के, उसमें से अध्ययन करने के आधार पर तीन मुख्य तत्व निकलकर सामने आते हैं <clears throat> कि समुदाय जो है व्यक्तियों का समूह है, निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में रहते हैं व्यक्तियों के समूह, और उनमें परस्पर सामुदायिक भावना, हम की भावना पाई जाती है। यानी अपने आप के बारे में ना सोचकर सामुदायिक हित के बारे में सोचते हैं वो किसी भी कार्य को करने से पहले। तो ये तीन तत्व आवश्यक तत्व हैं एक समुदाय के निर्माण के लिए। इसी संदर्भ में आगे समुदाय की कुछ विशेषताएँ प्रकट होती हैं परिभाषा के आधार पर, जिनका संक्षिप्त विवरण हम देखते हैं कि इसमें लिखा है कि समुदाय की प्रथम विशेषता या समुदाय की मूल विशेषता जो बताई गई है स्वतः विकास, यानी समुदाय का निर्माण कुछ लोगों द्वारा जानबूझकर नियोजित तरीके से नहीं होता है, समय के साथ साथ इसका स्वतः विकास होता है। जब कुछ लोग किसी स्थान विशेष पर रहने लगते हैं तो उन उनमें परस्पर हम की भावना यानी एक दूसरे के प्रति सहयोगपूर्ण जो भावना होती है वह विकसित होने लगती है और वो समुदाय में परिणत हो जाती है। अगली विशेषता है स्थायित्व।
प्रत्येक समुदाय निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में स्थायी रूप से रहता है। जैसे अस्थायी समूह, जैसे भीड़, श्रोता समूह, ये अस्थायी होते हैं। कुछ उद्देश्य के लिए, लक्ष्य के लिए ये एक जगह एकजुट होते हैं और फिर थोड़ी समय बाद ये निश्चित तितर बितर हो जाते हैं ये। इसलिए ये समुदाय नहीं होते हैं, ये अस्थायी समूह होते हैं। लेकिन समुदाय जो है निश्चित भौगोलिक क्षेत्र से जुड़ा होता है और सदस्यों में हम की भावना पाई जाती है। और समुदाय, एक समुदाय के सभी व्यक्ति एक स्थान पर स्थायी रूप से बना, बन, बने रहते हैं जब तक कि कोई ऐसी प्राकृतिक आपदा ना आ जाए जिसके कारण वह क्षेत्र पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो जाए। इसलिए समुदाय में अपेक्षाकृत अन्य समूहों के स्थायित्व पाया जाता है। नेक्स्ट है विशिष्ट नाम। प्रत्येक समुदाय का अपना विशिष्ट नाम होता है जो उस समुदाय के लोगों को हम की भावना की ओर प्रेरित करता है। जैसे विभिन्न गाँव, क्षेत्र, नगर, कस्बे। एक नगर का व्यक्ति अगर है, दूसरे अपने ही जैसे नगर के व्यक्ति से मिलता है तो उसमें समुदाय या हम की भावना विकसित हो जाती है और उसे अपना मानने लगता है। उसी प्रकार एक देश का व्यक्ति किसी दूसरे देश में अगर अपने ही देश के अन्य व्यक्ति से मिलता है तो उसमें हम की भावना जागृत हो जाती है कि अपने देश का व्यक्ति है। तो यह हम की भावना जो है वो समुदाय विशेष से संबंधित होती है। इसलिए क्योंकि समुदाय का एक विशिष्ट नाम होता है, जैसे भारत के लोग अगर इंग्लैंड में मिले आपस में तो वो अपने आप को एक परिवार के रूप में समझने लगते हैं। यही हम की भावना होती है। मूर्तता, समुदाय व्यक्तियों का समूह है, इसलिए मूर्त संगठन है। अब यहाँ पर मूर्त और अमूर्त के संदर्भ में समाज जो है वो अमूर्त है, क्योंकि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है जो कि दिखाई नहीं देता, और समुदाय व्यक्तियों का समूह स्थायी समूह है, इसलिए यह मूर्त है। सामान्य नियम व्यवस्था, समुदाय एक निश्चित सामान्य नियमों पर कार्य करता है, जैसे ग्रामीण समुदाय, नगरीय समुदाय, हिंदू समुदाय, मुस्लिम समुदाय, ये सब क्या है, इनका निश्चित नियमावली होती है। नियमों के माध्यम से अपने सदस्यों के व्यवहार को निर्देशित करते हैं ये। और अगर कोई सदस्य उन नियमों के विरुद्ध कार्य करता है उसे समुदाय की सदस्यता त्यागनी भी पड़ती है। और यह नियम व्यवस्था सामान्यतः छोटे ग्रामीण व जनजातीय समुदाय में पाई जाती है।